नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ अक्षता विकल। महादेव बैटिंग ऐप का जंजाल इस तरीके से लगातार बढ़ता जा रहा है कि इसकी चपेट में तमाम बड़े-बड़े लोग आने लगे हैं। जिस तरीके से महादेव बैटिंग ऐप काफ़ी बड़े पैमाने पर गलत तरीके से पैसा कमाकर काफ़ी कम समय में धनवान बन गया और उसकी ये मंशा कि जल्द और लोगों को धनवान बना सके, बल्कि यूं कहें कि लोग खुद भी यही चाहते हैं, वह भी महादेव ऐप के साथ जुड़कर धनवान बन जाए। और यही बात है कि अब उन सभी के लिए मुसीबत बन चुका है ये महादेव ऐप। आपको बता दें कि जिस तरीके से दुबई में एक शादी के दौरान 200 करोड़ रुपए खर्च किए गए, जिसका लेन देन सिर्फ कैश में किया गया। जानकारी के मुताबिक ये पैसा हवाले का था, जो महादेव बैटिंग ऐप से संपर्क रखते हैं या जिन लोगों ने हवाले के इस काम में किसी भी तरीके का साथ दिया हो या कुछ लेन देन किया हो, वह सभी ईडी के रडार पर हैं। इसी क्रम में Ranbir Kapoor, जो कि एक बॉलीवुड के बड़े अभिनेता हैं, उनको ईडी ने नोटिस भेजा है और 6 October को प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश होने के लिए कहा है। वहीं शुरुआत भले ही Ranbir Kapoor से हो रही है, लेकिन इस पूरे मामले में बॉलीवुड के कई और बड़े सितारे लपेटे में आने वाले हैं। उनसे भी ईडी जल्द ही जांच पड़ताल करेगी और उन्हें भी संबंध जारी करेगी। वहीं दुबई जाने वालों में कई बड़े सितारे शामिल थे। इनकी संख्या एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चौदह है। इन सभी पर आरोप है कि महादेव गेमिंग ऐप के मालिक की शादी में नाचने, गाने, उनसे लिंक रखने और कमाने और उनको प्रमोट करने का आरोप है। आपको बता दें कि Ranbir Kapoor ने इस ऐप के लिए सोशल मीडिया पर विज्ञापन किया था। वहीं कई अन्य हस्तियों ने सोशल मीडिया पर इसके लिए विज्ञापन दिया था और उन्हें कैश में राशि का भुगतान किया गया था, जो हवाले का पैसा था। आपको बता दें कि Ranbir Kapoor ने इस ऐप के लिए सोशल मीडिया पर विज्ञापन किया था। वहीं कई अन्य हस्तियों ने भी सोशल मीडिया पर इसके लिए विज्ञापन दिया और उन्हें कैश में राशि का भुगतान किया गया, जो हवाले का पैसा हो सकता है, ऐसा ईडी को शक है। वहीं ईडी ने अभी तक खुलासा नहीं किया है कि इन अभिनेताओं, प्रभावशाली लोगों को कितनी रकम मिली है। आइए जानते हैं कि क्या है ये महादेव ऐप और ये कैसे काम करता है। बता दें कि ग्राहकों को लुभाने के लिए इस ऐप के कॉल सेंटर हैं जो नीदरलैंड, नेपाल, श्रीलंका और यूएई में हैं। बता दें कि जब ग्राहक इस केंद्र पर कॉल करते हैं तो उन्हें एक व्हाट्सएप नंबर दिया जाता है, जहां उन्हें अपनी जानकारी साझा करनी होती है। वहीं पूरा विवरण भारत पैनल ऑपरेटर के साथ साझा किया जाता है, जो मुख्य रूप से मुंबई और दिल्ली में काम कर रहे हैं और चंडीगढ़ और छत्तीसगढ़ जैसे कुछ छोटे शहरों में भी काम कर रहे हैं। ऐसे चार से पाँच हज़ार पैनल ऑपरेटर हैं। ये पैनल ऑपरेटर यूपीआई बैंक खातों के माध्यम से ग्राहकों के साथ बैंक लेन देन शुरू करते हैं। वहीं इस पैनल संचालकों के पास फर्जी बैंक खाते हैं, जहां पैसों की हेराफेरी की जाती है। प्रक्रिया भी एक भाग के रूप में है। ग्राहकों को खुश रखने के लिए उन्हें आमतौर पर ऐप को भुगतान की गई राशि का 60 परसेंट वापस मिल जाता है। बता दें कि निवेश की 40 परसेंट राशि पैनल ऑपरेटर के पास होती है, जिसमें से 70 परसेंट वह अपने पास रखते हैं। शेष 30 परसेंट महादेव ऐप पर वापस चला जाता है। वहीं इन पैनल ऑपरेटर का औसत दैनिक लाभ दैनिक आधार पर 150 से 200 करोड़ रुपए के बीच है। महादेव ऐप से हर सोमवार को ये हिसाब किताब किया जाता है। वहीं लेन देन में इस तरीके से काम किया जाता है जैसे ग्राहकों से यूपीआई बैंक खातों के माध्यम से, वहीं डीएमआई खातों में पैनल ऑपरेटर को हवाले के जरिए महादेव ऐप तक। वहीं ईडी के मुताबिक ये एक शुद्ध जुआ ऐप है। फिलहाल के लिए खबरों में इतना ही। देखते रहे इंडिया न्यूज़ का डिजिटल प्लेटफॉर्म।